हेलो स्टूडेंट, यूट्यूब पर आपका स्वागत है। आज हम ट्रिग्नोमेट्री की exercise 8.3 का Question number 2 सॉल्व करा रहे हैं। Question number 2 है so that tan 48 degree into tan 23 degree into tan 42 degree into tan 67 degree is equal to 1। ये Question number 2 का फर्स्ट part है। Question number 2 का second part, cos 38 degree into cos 52 degree minus sine 38 degree into sine 52 degree is equal to 0। इसमें आपको 0 प्रूव करके लाना है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले इसमें एल एच एस वाली साइड को लेके चलेंगे। Taking L H S, L H S में आपका लिखा है tan 48 degree tan 23 degree into tan 42 degree into tan 67 degree. इसमें 90 माइनस थीटा वाले फॉर्मूला अप्लाई होंगे। जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको लिखा है, sine 90 minus theta is equal to cos theta, cos 90 minus theta is equal to sine theta, tan 90 minus theta is equal to cot theta और cot 90 minus theta is equal to tan theta. उन्हीं फॉर्मूले का यूज इस न्यूमेरिकल में होगा। तो देखिए, ज़्यादा आपको दिमाग माइंड लगाने की ज़रूरत नहीं है इसमें। जैसे टेन फोर्टी एट लिखा है तो 90 में से कितना माइनस करें कि 48 आ जाए। आप इन्हीं एंगल में से माइनस करके देखिए, आप 23 माइनस करेंगे 48 नहीं आएगा, 42 माइनस करेंगे 90 में से तो आपका 48 आ जाएगा। ऐसे इधर टेन ट्वेंटी थ्री लिखा है, 90 में से कितना माइनस करेंगे 23 आ जाए, आप ये वाला 67 माइनस कर दीजिए। अब एक बात ध्यान रखना है, जो एंगल माइनस हुए हैं 90 डिग्री में से, उन एंगल्स को बिल्कुल वैसा का वैसा ही लिखना है, क्योंकि उनको भी आप 90 में से माइनस कर देंगे तो वही चीज़ लौट के आ जाएगी। तो आपको देखिए टेन फोर्टी एट को लिखा है इतना, टेन ट्वेंटी थ्री को इतना लिखा है, यानी 42 और सिक्सटी सेवन माइनस हो चुके हैं दोनों। इनको अब आगे वैसा ही लिखना पड़ेगा, इनको चेंज नहीं करना है, यानी इसमें 90 माइनस थीटा का यूज नहीं करना है। टेन फोर्टी into tan sixty seven. अब देखिए tan ninety minus theta equal to होता है cot theta, theta means forty two, tan ninety minus cot theta means sixty seven, और इधर आपका लिखा है tan forty eight two into tan sixty seven. अब इनवर्स फॉर्मूले के अकॉर्डिंग कॉट टेन का अपोजिट होता है और टेन कॉट का अपोजिट होता है, तो कहीं भी एक जगह आप इनवर्स फॉर्मूले का यूज कर लो। कॉट लिखा है, इसको लिखो वन अपॉन टेन, कॉट इसको भी लिख दो वन अपॉन टेन, और इसको चेंज नहीं करेंगे, इसको बिल्कुल वैसा का वैसा ही लिखेंगे, tan forty two into tan sixty seven. तो देखिए टेन फोर्टी टू से tan forty two cancel, tan sixty seven से tan sixty seven cancel, is equal to one one जा वन। ये आपकी आर एच एस वाली साइड हो गई, यही आपको प्रूव करके लाना था। That is your answer. अब आइए इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में, सेकंड पार्ट में दिया आपको cos thirty eight degree, cos fifty two degree minus sine thirty eight degree sine fifty two degree is equal to zero. Taking L H S, L H S वाली साइड को लिखेंगे। अब इसमें भी नाइन्टी माइनस थीटा वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। देखिए कॉस थर्टी एट को लिखेंगे नाइन्टी माइनस फिफ्टी टू, ये आगे वाला एंगल माइनस कर दीजिए, पीछे वाला एंगल आ जाएगा। अब इसको माइनस किया है तो इसको चेंज नहीं करना है, इसको वैसा का वैसा ही लिखा जाएगा। ऐसे इधर साइन थर्टी एट लिखा है, इसको लिखेंगे नाइन्टी माइनस फिफ्टी टू।
फिर साइन फिफ्टी टू को वैसा ही लिखा जाएगा। अब देखिए cos 90 minus theta is equal to होता है sine theta, theta means 52, cos 52, sine 90 minus theta cos theta, theta means 52 into sine 52। अब देखिए sine 52 into cos 52 minus sine 52 cos 52, ये आपका <clears throat> cancel हो जाएगा plus minus equal to zero. Plus minus में जब सेम नंबर कैंसिल होते हैं तो आंसर जीरो आता है। इस बात का छोटी क्लासेस में बताया जाता है। जैसे सपोज कीजिए two minus two is equal to क्या बचा, zero, plus two minus two cancel, तो आपका जीरो आ गया। तो स्टूडेंट यदि न्यूमेरिकल में कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट Question है। इस प्रकार के Question मोस्टली सीबीएसई बोर्ड में आते हैं। तो इसमें 90 माइनस थीटा वाले फॉर्मूले आपको लर्न होना चाहिए, उसी के ऊपर ये आधारित Question है। यदि आपको Question समझ में आया तो वीडियो को सब्सक्राइब लाइक जरूर करें। Thank you.